हेलो दोस्तों नमस्कार जैमातादी कैसे हो आप लोग गाइस बहुत अच्छे होंगे तो गाइस आप लोग का चाय नास्ता हो गया सामके पांच बज रहे हैं और मुझे लगी है पूर और अब अब मेरी नना दना तो सुमित बदमासी किया है तो उसको डांट रही है किसी को कंकड से मार दिया है तो आई है बताने के लिए तुमारे सुमित ने हमको मारा है तो वह बोल रही है अभी हम उसको मारेंगे मुझे भूख लगी है और बुखार की वज़ा से ना मुझे ना खाना का कोई टेस्ट नहीं मिल पा रहा है तो मैं आज सोच रही थी क्या खाऊं तो यहीं लेसुन चिल रही हूं और मिच्चा नमक चटनी बनाओंगी उसके बाद खाऊंगे देखती हूं अच्छा लगता है कि नहीं खाने में तो कि क्या कर रहे हूंगे आप लोग इस टाइम गाईज तुझे देखने को तरस्ती है आखे आखे कहीं दिल लगा तो नगा पता ने क्या काट लिया है हमारे हाथ में इतने बड़े बड़े च्छाले पड़ गए हैं और यह बहुत जलन कर रहा है साइद मच्छा काट लिया है तो गाईस मेरी यह साड़ी कैसी लग रही है यह साड़ी बहुत पुरानी साड़ी है तो बहुत समझ लो तेरा चौदा साल के बार इस साड़ी को हम पहने हैं क्योंकि यह साड़ी हम अपनी सादी में हमारी मम्मी दी थी हमको पहले ऐसे ही साड़ी चलते थे तो गाईस कोमेंट करके बताना क्योंकि यह साड़ी आज के डेट में कोई नहीं पहनता लेकिन मैं अपनी पुरानी यादे रखी हूं तो इसलिए आज पहनी हूं क्योंकि क्या है क्या है क्या है क्या है कि चप बैठ जाओं मार खाय हो ना है कि अधे साम को निकल ले ना सुमीट निकल ले मत बाग गया कि बहुत बद्रमासी करता है क्या करें हम तंग आ गए लड़के से किसी ना किसी के घर से जरूर संदेशा आथ आपके सुमित ने इतना अनौदी किया आज उसको मारा आज उसको पीटा आज इसको क्या बुला पता नहीं किया गया भगवान का समसम अतका गया पूरी तरह स हम जारे चक्नी बनाने जाएस क्योंकि हमारे खाने का टेष्ट समझ में नहीं आ रहा है तो हम आज यहीं खाएंगे क्योंकि देखे इस से का माचा एट एड ले लेक्तो हम आज बुला मुदी खाएंगे क्योंकि वर वोड़ी है तो हम यहीं खाले आज है तो हम प्ति खाएंगे.. रहा है बाद में जाना हमें पीसना है इसको हम जारे पीसमें ठीक है नमक लेतना है पता नहीं क्या काट लिया हमारे आप ने झाल झाल झाल